हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए Corporate Accounting यानी निगमी लेखांकन के Mcqs क्वेश्चन लेकर आई हूँ। इस पहले भी मैंने वीडियो डाली हुई है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा और भी सब्जेक्ट पर मैंने Mcqs वीडियो डाली हुई है, जैसे ऑडिटिंग है, फिर उस पर आप Business Management है, ऑर्गेनाइजेशन है, कम्युनिकेशन, स्टैटिक्स है, अकाउंट्स है। इसके अलावा भी और किसी सब्जेक्ट पर अगर आप Mcqs वीडियो चाहते हैं, सब्जेक्ट के नेम मुझे कमेंट करिएगा। चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं। इससे पहले की वीडियो में टेंथ तक क्वेश्चन हो गए थे, अब इलेवन क्वेश्चन लेते हैं। अंशों का मूल्यांकन डैश डैश पर किया जाता है। Shares are to be valued on dash dash, mergers, sale of shares, gift tax, all of the above. तो क्वेश्चन आपसे पूछा है जो अंशों का मूल्यांकन होता है, आपने पढ़ा होगा वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स चैप्टर, तो जिसमें अंशों का मूल्यांकन कब किया जाता है या वो कौन सी स्थितियां हैं जबकि अंशों के मूल्यांकन की जरूरत होती है। विलय पर, अंशों की बिक्री पर, उपहार कर निर्धारण पर या फिर उपरोक्त सभी। तो जो अंशों का मूल्यांकन किया जाता है इन तीनों ही सिचुएशन में किया जाता है, जबकि दो कंपनियों का आपस में विलय हो रहा हो, जब अंशों की बिक्री हो रही हो या अंशों को बेचा जा रहा हो, या फिर उपहार कर उपहार के रूप में अंश मिले हों वहाँ पर भी। तो इन तीनों ही स्थितियों में क्या होता है, अंशों का मूल्यांकन किया जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्धृत किए गए अंश वे अंश होते हैं जो डैश डैश होते हैं। Quoted shares are those shares which are dash dash listed on the stock exchange, quoted by the seller, quoted by the buyer, none of these. तो क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है जो उद्धृत किए गए अंश होते हैं वे कौन से होते हैं? स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध, विक्रेता द्वारा उद्धृत, खरीदार द्वारा उद्धृत, इनमें से कोई नहीं। तो वो सारे अंश जो कि स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होते हैं। आपने पढ़ा होगा दो तरह के अंश होते हैं, लिस्टेड और अनलिस्टेड। तो जो कोटेड शेयर्स होते हैं वो स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होते हैं, लिस्टेड होते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध परिसंपत्ति मूल्यांकन में एक अंश का मूल्य डैश डैश पर निर्भर करता है। Under net asset method value of shares depends on dash dash. Net asset available to equity share holders, net assets available to debentures holders, net assets available to preference share holders, none of the above. यहाँ पर पूछ रहा है दोस्त, आपने पढ़ा होगा कि वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स की कई मेथड्स होते हैं, जिसमें कि आपका पहला हो जाता है संपत्ति मूल्यांकन, एसेट वैल्यूएशन मेथड है, उसके बाद आय मूल्यांकन विधि, इनकम वैल्यूएशन मेथड है, उसके बाद है उचित मूल्यांकन विधि यानी कि फेयर वैल्यूएशन मेथड, फिर आ जाता है प्रति अंश आय विधि, अर्निंग पर शेयर मेथड। तो उसी में जो आपका पहला मेथड है एसेट वैल्यूएशन मेथड, उसी में पूछ रहा है कि जो, जो शुद्ध परिसंपत्ति मूल्यांकन होता है उसमें एक अंश का मूल्य जो निकाला जाता है वो किस पर डिपेंड करता है? समता अंशधारकों के लिए उपलब्ध शुद्ध संपत्ति पर, ऋण पत्र धारकों के लिए उपलब्ध शुद्ध संपत्ति पर, अधिकार धारकों के लिए उपलब्ध शुद्ध संपत्ति पर, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो उसका मूल्य निर्भर करता है वो समता अंशधारियों के लिए उपलब्ध शुद्ध संपत्ति पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध संपत्ति मूल्य निर्धारित करते समय बनावटी संपत्ति dash dash. While deciding net asset value fictitious assets dash dash should be considered, should not be considered, added to total asset, none of the above. तो यहाँ पर पूछ रहा है जो शुद्ध संपत्ति का मूल्य निर्धारित करते हैं, यानी कि जब हम नेट एसेट की वैल्यू निकालते हैं तो वहाँ पर जो बनावटी संपत्ति होती है उसका क्या करना चाहिए, उस पर विचार किया जाना चाहिए, उस पर विचार नहीं किया जाना चाहिए, कुल संपत्ति में जोड़ा जाना चाहिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जब हम नेट एसेट की वैल्यू निकालते हैं तो वहाँ पर जो बनावटी संपत्ति होती है उसे छोड़ दिया जाता है। बनावटी संपत्ति में क्या आ जाएगा, आपके जो ऋण पत्रों पर डिस्काउंट दे रखा होता है, इसके अलावा जो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस होते हैं, प्रारंभिक व्यय, ये सब आ जाते हैं उसमें, उसको छोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आय मूल्य डैश डैश पर निर्भर करता है। Yield value depends on dash dash, future maintainable profit, paid up equity capital, both A and B, none of the above. तो जो आय मूल्यांकन मेथड आपने पढ़ा होगा उसमें शेयर वैल्यूएशन में, तो किस चीज़ पर डिपेंड करता है, भविष्य में बनाए रखने योग्य लाभ पर, चुकता समता पूंजी पर, ए और बी दोनों उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वो डिपेंड करता है। तो आपने आपको याद होगा कि वो दो तरह से निकाला जाता है, एक रेट ऑफ डिविडेंड पर और दूसरा रेट ऑफ अर्निंग पर। तो दोनों ही चीज़ें ऑप्शन में नहीं दे रखी हैं, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश डैश शुद्ध संपत्ति पर निर्भर करता है। Dash dash value depends on net assets, yield value, fair value, intrinsic value, none. तो यहाँ पर आपसे पूछा है जो शुद्ध संपत्ति पर निर्भर करता है वो कौन सा मूल्य होता है, आय मूल्य, उचित मूल्य, आंतरिक मूल्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो शुद्ध संपत्ति पर निर्भर करता है वो हो जाता है आंतरिक मूल्य। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईपीएस डैश डैश अंशधारियों को उपलब्ध शुद्ध लाभ पर निर्भर करता है। EPS depends on net profit available to dash dash shareholders, equity, preference, debenture, both A and B. तो जो ईपीएस होता है वो किस तरह के अंशधारियों को उपलब्ध शुद्ध लाभ पर निर्भर करता है, समता, पूर्वाधिकार ऋण पत्र या फिर ए और बी दोनों। तो जो समता अंशधारी होते हैं ईपीएस उस पर डिपेंड करता है, उनके शुद्ध लाभ पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, goodwill is valued at 3 years purchase of the average profit of the last 4 years. The profit last 4 years are as follows: 12,000, 18,000, 3,000 and 9,000. The value of goodwill is. ख्याति का मूल्यांकन पिछले 4 वर्षों के औसत लाभ के 3 वर्ष की खरीद पर किया जाता है। पिछले 4 वर्षों का लाभ इस प्रकार है, 12,000, 18,000, 3,000 और 9,000 ख्याति का मूल्य है। यहाँ पर आपको ख्याति का मूल्य निकालना है। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो आपका 3000 ब्रैकेट में दे रखा है, तो अगर ब्रैकेट का मतलब ये होता है कि लॉस हुआ है, हानि हुई है, तो यहाँ पर उसको ऐड नहीं किया जाएगा बल्कि लेस किया जाएगा। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं और कैसे हम गुडविल को निकालते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा, एवरेज प्रॉफिट निकालना होगा। तो क्योंकि यहाँ पर हमें एवरेज प्रॉफिट मेथड से ही गुडविल को निकालना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम एवरेज निकालेंगे। एवरेज निकालने में जितने भी वर्षों का, 4 वर्षों का दे रखा था, पहले ही मैंने बताया था, जो 3000 का दे रखा है वो लॉस है, हानि है, उसको हम लेस कर देंगे। उसके बाद 4 से डिवाइड कर देंगे तो कितना निकल के आएगा एवरेज प्रॉफिट हमारा, 9000। उसके बाद वैल्यूएशन ऑफ गुडविल के लिए average profit into number of years purchase, कितने ईयर परचेज थे, 3 ईयर्स थे, मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा वैल्यू ऑफ गुडविल, 27,000। यही हो जाएगा हमारा आंसर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार अंशों के लिए पंद्रह रुपये वाले दो अंश निर्मित कर एक्स कंपनी लिमिटेड अपनी अंश पूंजी बढ़ाती है। इसके विद्यमान अंशों का बाजार मूल्य सत्तर रुपये कम राइट है, यानी कि अधिकार के साथ है। राइट का मूल्य निकालिए, अधिकार का मूल्य निकालिए। X company limited increases its shares capital by issue of two shares at rupees fifteen each for shares held. The market price of existing shares is rupees seventeen come right, find out the value of right. तो यहाँ पर आपको ये बता रखा है कि चार अंशों के लिए पंद्रह रुपये वाले दो अंश निर्मित करके जो एक्स कंपनी है अपनी अंश पूंजी को बढ़ा रही है, उसके अंशों का जो बाजार मूल्य यानी कि मार्केट वैल्यू है वो सत्रह रुपये है राइट के साथ। तो यहाँ पर आपको अधिकार का ही मूल्य निकालना है। तो आइए देखें इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। इसको निकालने के लिए दो मेथड मैंने आप लोग को बताए हैं। एक मेथड हो जाएगा जिसमें market price of existing shares minus market price of existing shares plus value of new shares upon existing shares plus new shares. तो जो भी चीज़ें आपके क्वेश्चन में दे रखी हैं उसे वैसे ही हम उसकी वैल्यू को प्लेस कर लेंगे। Market price of existing shares कितना था, सेवनटीन हो जाएगा। उसके बाद market price of existing shares आपको निकालना, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, जो सेवनटीन आपका शेयर की वैल्यू थी और कितने शेयर थे, फोर थे, आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। इसी तरह वैल्यू ऑफ न्यू शेयर निकालने के लिए पंद्रह रुपये थी और दो नए शेयर हैं। उसके बाद नीचे आपका जो आएगा अपॉन में एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं, फोर हैं और न्यू शेयर्स कितने हैं, टू हैं। उसके बाद इसको हम सॉल्व कर लेंगे, तो सॉल्व करने पर कितना निकल के आएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन अप्रॉक्स। यही हो जाएगी वैल्यू ऑफ राइट यानी कि अधिकार का मूल्य। उसका जो अल्टरनेटिव मेथड है उसमें कैसे निकालेंगे, new shares upon total shares. तो नए शेयर कितने हैं, दो हैं और टोटल यानी कि जो पुराने चार शेयर थे और जो नए दो आएंगे तो हो जाएंगे total six into market price of old shares कितना था, सेवनटीन था और वैल्यू ऑफ न्यू शेयर्स कितनी थी, फिफ्टीन थी। इसको हम लेस कर देंगे तो दो हो जाएगा, उधर से सॉल्व कर लेंगे तो कितना निकल के आएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन। दोनों में ही आंसर आपका सेम ही आना है, वैल्यू ऑफ राइट सेम ही आएगी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कंपनी के लाभ जिसकी पूंजी दस रुपये वाले पच्चीस हज़ार अंशों में विभाजित है, पिछले तीन वर्षों के लिए निम्नांकित हैं, पचास हज़ार, साठ हज़ार, चालीस हज़ार। उचित आय की दर दस परसेंट प्रतिवर्ष है। कंपनी के अंश की कीमत निकालिए। The profit of a company whose capital is divided into 25,000 shares of rupees 10 each for the 3 years are rupees 50,000, rupees 60,000, rupees 40,000. The fair investment return is taken at 10%. Find out the value of company's share. यहाँ पर आपको कंपनी के अंशों का मूल्य निकालना है। तो यहाँ पर जो आपका उचित आय की दर दे रखी है, तो यानी कि जो इनकम वैल्यूएशन मेथड है, यील्ड वैल्यूएशन मेथड है, उसका जो सेकंड वाला था basis of rate of earning, उस मेथड से हम इसे सॉल्व करेंगे। तो आइए देखिए इसे कैसे निकालते हैं। तो उसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें अर्न इनकम चाहिए होगी। तो उसके लिए जो हमारा टोटल प्रॉफिट दे रखे हैं तीन वर्षों के, उसको टोटल कर लेंगे, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा। एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे इससे तो कितना आएगा, फिफ्टी थाउजेंड। यही हो जाएगा हमारी अर्न इनकम। उसके बाद कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए जो आपके क्वेश्चन में बता रखा था कि पच्चीस हज़ार अंश है, कितने के, दस रुपये का एक अंश, तो उसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कैपिटल एम्प्लॉयड हमारी कितनी निकल के आएगी, two lakh fifty thousand into hundred हो जाएगा। सॉल्व करेंगे तो कितनी आएगा अर्निंग रेट, ट्वेंटी परसेंट का। फिर वैल्यू ऑफ शेयर निकालेंगे तो रेट ऑफ अर्निंग अभी हमने निकाली ही थी ट्वेंटी की normal rate of return, question में आपके दे रखा है ten percent into ten paid amount of shares, यानी कि जितना मूल्य अंश पर चुकाया हुआ है दस रुपये का वो आ जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना निकल के आएगी वैल्यू ऑफ शेयर्स, ट्वेंटी, यही हो जाएगा हमारा आंसर अंश की कीमत। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बिल्कुल ज़रूर ऑन करिएगा जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.